हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू माइ वर्ल ऑफ क्रियेटिविटी आज मैं आप सब को दिखाने वाली हूँ कैसे पुराने फटे हुए कपरों से हम दूसरा नए अलग से कपरे बना सकते यह देखिए यह मेरे बेटे का एक फूल ट्रैक पैंट है तो इसमें एक छोटा सा होल तो अब हम क्या करेंगे हुआ यह फूल स्लिफ को जो पैंट है इसको हम हमें मै रागे प्रेंगे तो देखिए इसको कैसे करना है ऐसे अब दूनों पैर को एंसे करके फोल्ट करके रखेए ठीक है सब नजए मैं अक्या करेंगे हम लोग इसको ऐसे काट डालेंगे जो भी जितना सारा फटा हुआ जगा है ऐसे दोने पैर का ऐसे हम लोग ने इसको काट के हटा दिया इधर तो अब देखिए यह क्या हो गया यह एक हप पैंट हो गया अब इसको हम लोगों को थोड़ा सीलना है है तो इसको एससे हम लोगों को फोल्ड करना पढ़ीगा यह वान फोल्ड है और यह टूफॉ में टेने से अच्छा रहता है अब one फोल्ड भी कर सकते हो कोई बात नहीं है इसे तो इसको ऐसे करके आनना हम लोगों को बस सील देना है सब के पास तो मशीन नहीं होता है तो ये हम हाथ से भी सील सकते हैं ऐसा कोई बात नहीं है इसमें बहुत ही इजी है जो रान स्टीच होता है न वो ही आप अगर दे दोगे इसमें ये देखिया ऐसे करके मैंने एक ही फोल्ड किया है इसको और इसको भी एक ही फोल्ड तो क्या है अभी तो ठंडा का मौसम जाने वाला है अभी समर आने वाला है तो गर्मी के मौसम में बच्चों को हाफ पैंट की जरूरत होती है तो ये मेरा फूल पैंट फट गया तो मैंने सोचा कि इसको हाफ पैंट कर लूँ कि यह दिखिए मैंने धागा सुई धागा लेलिया है आज मैं आप露ोग को हाथों से छी दिखाने बाली हूं कैसे सिलते हैं इसको तो यह मैंने डबल फोल्ट का धागा लिया है यह दिखें इधर से हम लोग उने एक फोल्ड किया था तो बस इधर में रान स्टीच देना है यह ऐसे ऐसे दिखिए बस यह ऐसे आपको रान स्टीच देखे जाना है तो ही आपका ये पैंट रेडी हो जाएगा और फिर आप गर्मी के मौसम में अपने बच्चे को पहना भी सकते हैं ऐसे बहुत सारे चीज़े होती है जैसे कि मैं वह भी करती हूँ जैसे उसका फूल स्लीफ का अगर कोई टी शर्ट है जो छोटा पर गया है देखिएगा कि बाजू की तरफ जो हाथ की तरफ का जगा होता है वही छोटा परने लगता है तो उसको काटके भी हम लोग अभ स्लीफ बना सकते हैं या स्लीफ लेस भी उन लोगों के लिए टी शेट बना के दे सकते एस्ह yönण वो भी मैं आपको बाद में दिखा दूंगी कि कैसे करते हैं अभी फिलाल हम लोगों का यह बन रहा है यह दिखिए यह दिखिए खली रान स्टीच दिया हुआ है मैंने यह दिखिए दोस्तों एक साइड मेरा हो चुका है अब हम इसको इसे लॉप कर दिंगे खली रान स्टीच देना था देखिए कितना इसी है यह देखिए एक पैर ऐसे हो गया ना यह देखिए देख सकते हैं कितने अच्छे से हो गया और टाइम भी नहीं लगता इसमें बहुत ही कम टाइम में आपका यह बन जाएगा और उसी तरह आपको यह साइट भी कर लेना है तो देखिए कितना अच्छा सा है हांफ पैंड बन गया बच्चों को ऐसा होता है यह पह पज़ें करते है यह पहत पासंद है यह टीशर्ट बहुत पसंद है यह फट क्यो गया पहुपसंद हू भी भी पहना है तो उसको भी म तो यह वो आराम से पहन लेगा तो इस तरह से हम लोग पुराने कपरों को ना फेक के ऐसे भी यूज़ करके पहन सकते हैं तो आए होग के आप सबको ये भी पसंद आया ये ये वीडियो भी पसंद आया तो हम फिर से मिलेंगे आज के लिए इतना ही फिर हम आपको दूसरा कुछ ऐसा चीज दिखाएंगे आशा करते के आप सबको पसंद आये आज के लिए इतना ही टाटा